जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं Lucent का जो सामान्य विज्ञान का बुक आता है उसमें ऑब्जेक्टिव प्रश्न पढ़ रहे हैं। बायोलॉजी में टोटल यहाँ पे आठ सौ सैंतीस प्रश्न दिया गया था, आठ सौ सैंतीस, जिसमें हमने ओनली सात सौ तीस प्रश्न तक कंप्लीट किया था। तो अभी हम सात सौ इकतीस से लेकर आठ सौ सैंतीस तक कंप्लीट करेंगे, फिर इसका मास्टर वीडियो आ जाएगा, फिर आप उसको देख लेना, पूरा अच्छी तरह से रिवाइज हो जाएगा, क्योंकि टोटल बायोलॉजी के इसमें आठ सौ सैंतीस प्रश्न है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज के पहले प्रश्न से। इससे पहला वाला अगर आप नहीं देखे होगे देख लेना, बहुत हेल्प करेगा आपको एग्जाम में। कौन से रोग के उपचार में डायलिसिस किया जाता है? डायलिसिस होता है गुर्दे की खराबी में। गुर्दे की खराबी में क्या होगा? डायलिसिस, ऑप्शन नंबर सी। सामान्यतः निम्नलिखित में से कौन सा कैंसर का कारण नहीं है? इसमें से कौन सा कैंसर का कारण नहीं है? तो ट्रांसमिशन कैंसर में नहीं होगा, जबकि पर्यावरणीय कारक, अनुवांशिक संशोधन, अनुवांशिक उत्परिवर्तन, ये सब कारण हो सकता है कैंसर का। ट्रांसमिशन से कैंसर नहीं होगा। कैंसर के उपचार में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? कैंसर के उपचार में प्रयोग होता है कोबाल्ट सिक्सटी का तो प्रयोग होता ही है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग कीमोथेरेपी का होता है। कीमोथेरेपी का प्रयोग होता है कैंसर के उपचार के लिए, ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही है। कीमोथेरेपी किस रोग के उपचार के लिए उपयोग किया जाता है? तो आंसर हो जाएगा कैंसर। सामान्यतया रक्त कैंसर के रूप में निम्नलिखित में से किसे वर्गीकृत नहीं किया जाता है? यह होता है आपका carcinoma, carcinoma, option number A. जबकि ल्यूकेमा, माइलोमा और लिम्फोमा ये सब रक्त कैंसर के रूप में डिनोट किया जाता है। यहाँ पे देख सकते हो आपको सारा प्रश्न एनटीपीसी का पूछा गया प्रश्न है, तो सारे प्रश्न यहाँ पे इंपॉर्टेंट ही है इस बुक के। ब्लड कैंसर को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? ब्लड कैंसर को हम किस नाम से जानते हैं? तो ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया वाइट ब्लड में होता है ना, इसलिए ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है, जिसमें असाधारण मतलब जितना नहीं होना चाहिए उससे अधिक का बढ़ोतरी हो जाता है। श्वेत रक्त कोशिकाओं में, श्वेत रक्त कोशिकाओं में याद रखना, ब्लड कैंसर जो होता है वो श्वेत रक्त में ही होता, रक्त, लाल रक्त में नहीं होता, क्योंकि उसमें सेल में न्यूक्लियस होता ही नहीं है, केंद्रक नहीं होता, तो इसीलिए लाल में नहीं होता और श्वेत में होता है। श्वेत वाले को इसलिए इसको ल्यूकेमिया भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसका उपयोग रक्त कैंसर के उपचार के लिए होता है? तो कोबाल्ट सिक्सटी। ल्यूकेमिया एक प्रकार का मानव रोग है जो कि, तो जो कि सफ़ेद रक्त कोशिकाओं का कैंसर है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ से देखो, इसी से कितना सारा प्रश्न, ल्यूकेमिया कैंसर, इसी से एनटीपीसी में अभी तक छह प्रश्न आ गए हैं जो पूछा गया प्रश्न था।
रक्त में आरबीसी के बढ़ने से कौन सी स्थिति बन जाती है? आरबीसी बढ़ेगा तो हो जाएगा पॉलीसाइथेमिया, पॉलीसाइथेमिया। मलेरिया संबंधित है, मलेरिया संबंधित है ज्वार से, ज्वार। एनफेलिज मच्छर के काटने से, एनफेलिज मच्छर कौन से वेक्टर वाहन करते हैं, मतलब कौन सी बीमारी को एक जगह से दूसरे जगह फैलाता है? तो वो फैलाता है मलेरिया और फैलेरिया दोनों को, मलेरिया और फैलेरिया। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका सही हो जाएगा। मलेरिया परजीवी को निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था संक्रामक है? मलेरिया परजीवी की निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था संक्रामक है? तो एस्पेरोजोइट, एस्पेरोजोइट। निर्दालु, निर्दालु व्याधि रोग मतलब स्लीपिंग सिकनेस का वाहक है। स्लीपिंग सिकनेस का वाहक इसमें से कौन सा है? सीसी मक्खी, सीसी मक्खी। यहाँ पे स्लीपिंग सिकनेस है ना, सीसी, सीसी मक्खी। कालाजार का संचार किससे होता है? कालाजार का संचार होता है सिकता मक्खी से, सिकता मक्खी। कालाजार का रोग वाहक कौन होता है? तो वही सिकता मक्खी, सिकता मक्खी। निम्नलिखित में से कौन सी धातु इटाई इटाई रोग पैदा करती है? इटाई इटाई होता है cadmium, cadmium. Option number A. गलकंड जिसको ग्वाइटर कहते हैं, अवृद्ध अवटु ग्रंथि इसमें बढ़ जाता है, जिसमें मुख्यतः किसकी कमी होती है? तो आयोडीन, आयोडीन की कमी से ही होता है गलकंड यानी ग्वाइटर। घेंघा रोग भी उसी को कहते हैं। घेंघा रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो आयोडीन, ऑप्शन नंबर सी। शरीर के अंदर लोहे की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है? लोहे की कमी से होता है रक्तहीनता, रक्तहीनता। मिनीमाता रोग किसकी, किसके द्वारा पानी के प्रदूषण से फैलता है? मिनीमाता ये होता है मरकरी यानी पारद। मरकरी अगर पानी में आएगा उसको पीने से क्या होगा? मतलब मिनीमाता हो जाएगा, मिनीमाता। सीमेंट फैक्ट्री के मजदूरों को क्या होने की संभावना अधिक होती है? तो साइटोसिलिकोसिस, साइटोसिलिकोसिस। श्वेत फुसफुस रोग पाया जाता है, श्वेत फुसफुस रोग पाया जाता है कागज उद्योग के कर्मचारी को, कागज उद्योग के कर्मचारी को। निकट दृष्टि दोष वाले रोग का संबंध किससे है? तो ये आंख से हो जाएगा, इसके लिए हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। प्रत्यमल किसके तहत यानी एंटीसिड जो होता है वो कौन सी औषधि में पाया जाता है? ये किस औषधि के लिए ये प्रयोग किया जाता है? तो पेट में दर्द होगा उसको दिया जाता है प्रत्यमल यानी एंटासिड। थैलेसीमिया एक अनुवांशिक रोग है जिससे प्रभावित होता है। थैलेसीमिया से क्या प्रभावित होता है? रक्त, रक्त, ब्लड, थैलेसीमिया। निम्नलिखित में से कौन सी एक व्याधि अनुवांशिक है? कौन सा डिजीज इसमें से अनुवांशिक है? तो haemophilia, haemophilia, option number A. अधिरक्तस्राव यानी हेमोफीलिया है, हेमोफीलिया है, अधि-, अधीर रक्तस्राव, अधिरक्तस्राव ये होता है।
एक अनुवांशिक विकार, अभी ऊपर पढ़े थे इसमें से कौन सा अनुवांशिक है, तो हीमोफीलिया, और वही पूछ रहा है कि हीमोफीलिया होता है तो एक अनुवांशिक विकार है, मतलब जो माता पिता को होगा वही बच्चों में भी होगा, वही होता है। निम्नलिखित में से हेमोफीलिया का लक्षण कौन सा है? हेमोफीलिया का लक्षण होता है उसमें ब्लड क्लॉटिंग नहीं होता है, ब्लड क्लॉटिंग रक्त का थक्का नहीं जमता है, ऑप्शन नंबर बी। आमतौर पर वर्णांधता, जिसको कलर ब्लाइंडनेस कहते हैं, ये क्या होता है? तो इसमें कलर में पता नहीं चल पाता है कि वो कौन सा कलर होता है, तो ये एक अनुवांशिक प्रकृति का रोग होता है। वर्णांधता किस रंग में भेद नहीं कर पाता है? तो ये काला और हरे में भेद नहीं कर पाता, इसको पता ही नहीं चल पाता। कभी कभी तो इनको लाल रंग ना काला दिखाई देने लग जाता है, ठीक ना, तो अलग लेवल का ये इनका होता है, कभी कभी लाल ही दिखेगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही है, लाल और हरा। साथ ही इसका कोई इलाज भी नहीं है अभी तक। मनुष्य में मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तता द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? यकृत, लीवर। निम्नलिखित में से कौन सा पथरी के गठन का कारण नहीं है? मतलब किसके कारण पथरी का मतलब पेट में जो पत्थर बनता है उसका कारण नहीं है? तो अधिक पानी पीने से नहीं होगा, जबकि डायबिटीज मेलिटिस से, ऑक्सीलेट का भरपूर न्यूट्रिएंट्स लेने से, पथरी बनने वाला खाद्य पदार्थ का अत्यधिक सेवन करने से, इस सब कारण से पेट में पत्थर बनेगा, जबकि अत्यधिक पानी पीने से ऐसा कुछ नहीं होगा। शरीर में कैल्शियम ऑक्सीलेट का बहुत ज़्यादा मात्रा से क्या बन जाएगा? तो पथरी बन जाएगा। कैल्शियम ऑक्सीलेट आपको मिल जाएगा किसमें? टमाटर में होता है ऑक्जेलिक एसिड। गायनेको गायनेकोमेस्टिया क्या है? गायनेकोमेस्टिया क्या है? तो ये पुरुषों के स्तनों का विकास होने लगता है, इसमें पुरुष के स्तनों का विकास होने लगता है। निम्नलिखित में से क्या अलिंग सूत्रीय अव्यवस्था यानी डोमिनेंट ऑटोसोमल डिसऑर्डर है? ये होता है अल्जाइमर रोग में, अल्जाइमर रोग में। ऑप्शन नंबर ए सही है। झिल्लीदार गर्दन, झिल्लीदार गर्दन यानी वेब्ड नेक किसका अभिलक्षण है? ये किसमें होता है? ये होता है टर्नर संलक्षण में। ऑस्टियोपेरोसिस किस रोग से संबंधित है? ऑस्टियोपेरोसिस मतलब किस पार्ट से संबंधित है? ये संबंधित है हड्डी से, हड्डी से। पित्ताशय में उपस्थित पाषाण यानी पथरी निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रभावित करता है? ये प्रभावित करता है वसा का, फैट का, ऑप्शन नंबर ए। रक्त में अधिक मूत्रीय अम्ल डैश बीमारी का सूचक है। ये हो जाता है gout, gout, option number C. Lepto leptospirosis एक रोग है जो निम्नलिखित में से किससे होता है? इनमें से किसी से ये रोग नहीं होता है। मसूड़ों में रक्त स्राव को निम्न में से कौन रोकता है? रसु मसूड़ों में रक्त स्राव को निम्नलिखित में से कौन रोकता है?
एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन सी की कमी से आता है मसूड़ों में रोग, तो एस्कॉर्बिक एसिड। निम्नलिखित में से कौन सा स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी होता है? तो आंवला, आंवला, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा रोग आमतौर पर पिस्सू यानी प्लीज द्वारा फैलाया जाता है? प्लीज द्वारा होता है सन्निपात, सन्निपात। देखो नाम थोड़ा अजीब अजीब टाइप का है किसी किसी क्वेश्चन में, पर सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है तो एक बार आपको ध्यान से पढ़ना ही पड़ेगा। प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का परिणाम है, प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का परिणाम है marasmus, marasmus, option number A, बच्चों में होता है ये। मादा क्यू, मादा क्यूलेक्स मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग का वाहक है? ये होता है filaria, filaria, option number B. दांत के एनेमल का कार्बुरन किस कारण से होता है? ये होता है पानी में उच्च मात्रा में फ्लोराइड के कारण ये हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वास्थ्य समस्या फ्लोराइड की कमी के कारण होता है? फ्लोराइड की कमी के कारण होता है दांत का क्षरण, दांत का टूटना जिसे हम कहते हैं। सिरोसिस रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? सिरोसिस प्रभावित करता है जिगर को, जिगर। सफेद दाग का इलाज निम्नलिखित में से किस हर्बल दवा द्वारा किया जाता है? सफेद दाग का इलाज निम्नलिखित में से कौन सा दवा हेल्पफुल होगा? तो ल्यूकोसिस, ल्यूकोसिस। मानवों के गुणसूत्र संख्या 21 की त्रिगुणसूत्रता उत्तरदायी होता है, किसके लिए उत्तरदायी होता है? डाउन सिंड्रोम के लिए, डाउन सिंड्रोम। कौन सी बीमारी दिल से संबंधित नहीं है? दिल से संबंधित इसमें से डिप्थीरिया नहीं है, डिप्थीरिया, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। डैश रोग मुख्यतः व्यावसायिक स्वास्थ्य खतरों का कारण होता है, व्यावसायिक स्वास्थ्य खतरों का कारण होता है सिलिकोसिस, सिलिकोसिस। मानव में बैक्टीरिया के संक्रमण का सबसे आम इलाज क्या है? सबसे आम इलाज यहाँ पे एंटीबायोटिक्स है, एंटीबायोटिक्स। बैक्टीरिया से जो होगा उसके लिए एंटीबायोटिक्स। पहला एंटीबायोटिक का नाम आप जरा कमेंट बॉक्स में बता देना। श्लेष्मा, श्लेष्मा झिल्ली का सृजन को डैश कहा जाता है। श्लेष्मा झिल्ली के सृजन को ब्रोंकाइटिस कहा जाता है, bronchitis, option number A. Melioidosis, melioidosis ये क्या है? ये एक प्रकार का संक्रामक रोग है, संक्रामक रोग। पादप विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है? नाम से क्लियर है, पादप विज्ञान में किसका करेंगे? पादपों का करेंगे, यानी पौधे का करेंगे। कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइटोलॉजी कहा जाता है। कोशिका के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? साइटोलॉजी, और हिंदी, हिंदी में तो कोशिका विज्ञान ही कहते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? साइटोलॉजी। कवक विज्ञान यानी माइकोलॉजी क्या है? कवक विज्ञान में किसका हम अध्ययन करेंगे? कवक का अध्ययन करेंगे। तो कवक यानी कुकुरमुत्ता भी कवक के ही अंतर्गत आता है, ठीक ना। देखो माइकोलॉजी कवक, फाइकोलॉजी होगा तब वो होता है शैवाल, ठीक ना। एक्सोबायोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? तो एक्सो मतलब बाह्य अंतरिक्ष, बाह्य अंतरिक्ष में जीवन है या नहीं उसके बारे में हम स्टडी करेंगे एक्सोबायोलॉजी के अंतर्गत। विज्ञान की एक शाखा जो जीवन या पृथ्वी से परे मौजूद जीवन की संभावनाओं से संबंधित है उसको क्या कहा जाता है? उसे हम क्या कहते हैं? एक्सोबायोलॉजी, ऑप्शन नंबर बी। प्राचीन काल के जानवरों, पौधों एवं अन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन को कौन सा विज्ञान कहा जाता है? ये होता है palaeontology, palaeontology, option number C. जीवधारियों के वर्गीकरण के अध्ययन को क्या कहा जाता है? जीवधारियों के वर्गीकरण के अध्ययन को हम कहेंगे taxonomy, taxonomy, option number C. निषेचन, विकार, विभाजन और विभिन्नता के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? भ्रूण विज्ञान, भ्रूण विज्ञान, ऑप्शन नंबर ए। सब्जी के लिए काम आने वाले पौधे के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? सब्जी के लिए काम आने वाले पौधे के अध्ययन को हम कहेंगे olericulture, olericulture, option number B. वृक्ष संवर्धन किसका अध्ययन है? वृक्ष संवर्धन ये अध्ययन होता है वृक्षों और वनस्पति की खेती का, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? मतलब एक यहाँ पे गलत है, तीन सही है। फूलों की कल खेती को हम फ्लोरिकल्चर कहते हैं, ये फसलों की खेती को एग्रोनॉमी कहते हैं, सब्जियों की खेती को हार्टिकल्चर नहीं, हार्टिकल्चर गलत हो जाएगा, फलों की खेती को पोमोलॉजी कहते हैं। यहाँ पे तीन यहाँ पे सही है। सब्जियों की खेती को ओलेरिकल्चर कहते हैं, जबकि हार्टिकल्चर में क्या होता है, ट्री के बारे में पढ़ते हैं, ट्री के बारे में, और सब्जियों के बारे में ओलेरिकल्चर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मकड़ियों का अध्ययन है? मकड़ियों का अध्ययन हम किसमें करेंगे? आर्केनोलॉजी में, archaeology, option number A. Entomology एक विज्ञान है जिसमें निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? एंटोमोलॉजी में हम कीटों का अध्ययन करते हैं, कीटों का, ऑप्शन नंबर ए। सेरोलॉजी डैश का अध्ययन है, सेरोलॉजी के अंतर्गत हम करते हैं छिपकली का अध्ययन, छिपकली। पक्षी विज्ञान किसका अध्ययन है? पक्षी विज्ञान में पक्षी का अध्ययन करेंगे, आसान है, पर ऑर्निथोलॉजी याद रखना क्योंकि इंग्लिश में भी दे देता है। ओनेरियोलॉजी किसका अध्ययन है? ओनेरियोलॉजी के अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे सपने का, नींद का, मतलब सपना जो है ड्रीम, वही। टॉक्सिनोमी, टॉक्सिनोमी में किसका अध्ययन करते हैं? तो जहर का, जहरीला हुआ टॉक्सी, जहर, टॉक्सिक। नेफ्रोलॉजी के अंतर्गत हम किसका अध्ययन करते हैं? नेफ्रोलॉजी डैश से जुड़ा हुआ है, ये जुड़ा हुआ है गुर्दे से, गुर्दा। ऑन्कोलॉजी किस बीमारी के उपचार के लिए होता है? ऑन्कोलॉजी में हम करते हैं कैंसर का, कैंसर, ऑन्कोलॉजी कैंसर का। निम्नलिखित में से चिकित्सा विज्ञान की कौन सी प्रशाखा यकृत के उपचार और अध्ययन से संबंधित है? यकृत के लिए है हेप्टोलॉजी, हेप्टोलॉजी। विज्ञान जिसमें पशु और मानव शारीरिक संरचना का विच्छेदन द्वारा सीखा जाता है वो हम सीखते हैं एनाटॉमी में, एनाटॉमी।
पीडियोट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? पीडियाट्रिक्स ये संबंधित है शिशु रोग से। पेडोलॉजी पढ़े होगे ना, वही होता है पीडियाट्रिक्स, शिशु रोग। निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य का अध्ययन होता है? मनुष्य के अध्ययन हम पढ़ते हैं एंथ्रोपोलॉजी में। एंथ्रोपोलॉजिस्ट अगर होगा तो मानव कल्याण होता है। एंथ्रोपोलॉजी मतलब मनुष्य के बारे में पढ़ रहा है। डाइस लिखित दस्तावेज है जो एक मानव विज्ञान संस्कृत की चित्रण दर्शाते अनुसंधान से तैयार करता है। ये आपका होता है एथनोग्राफी। एथनोग्राफी मतलब मानव का विज्ञान जो है उसमें चित्रण करके दर्शाएगा। आगे हमारे मानव जाति का बेहतर यानी सुधार के लिए अनुवांशिक नियमों का अनुप्रयोग करने का संबंध किससे है? ये संबंधित है सुजननिकी से, सुजननिकी से। ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से शरीर विज्ञान एवं चिकित्सा को वह कौन सी शाखा है जो पुरुष की विशिष्ट रोग एवं स्थितियों से संबंधित है? ये संबंधित है andrology, andrology. Option number A. शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण किस उपकरण द्वारा किया जाता है? शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण किस उपकरण से होता है? एंडोस्कोप, एंडोस्कोप। राइनोस्कोप डैश की जांच करने का एक उदाहरण है। ये उदाहरण है नाक का, नाक, राइनोस्कोप, नाक का जांच होगा उसमें। डैश का प्रयोग चिकित्सक रोगियों की जांच के लिए करते हैं। रोगियों की जांच के लिए चिकित्सक प्रयोग करते हैं स्टेथोस्कोप का, स्टेथोस्कोप। मानव हृदय का प्रत्यारोपण किस वर्ष किया गया था? प्रथम बार मानव हृदय का प्रत्यारोपण किस वर्ष किया गया था? उन्नीस सौ सड़सठ में, जिस वर्ष हरित क्रांति आई थी उसी वर्ष। हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? ये विश्व का पूछा जा रहा है, ये वर्ल्ड में किसके द्वारा किया गया था पहली बार? तो ये थे क्रिश्चियन बर्नार्ड, क्रिश्चियन बर्नार्ड। और पहली बार एंटीबायोटिक का खोज किसने किया था? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबे अवधि तक रख सकता है? तो यह कंगारू और चूहा, कंगारू और चूहा दोनों, ठीक ना। तो किसी एक पे यहाँ पे कंगारू अलग दिया गया था, पर कंगारू चूहा दोनों है। निम्न कौन सा खोज के कारण वॉक्समैन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था? वॉक्समैन ने खोज किया था स्ट्रेटोमाइसिन का, स्ट्रेटोमाइसिन। होम्योपैथी के संस्थापक कौन है? Hahnemann, Hahnemann. Option number D यहाँ सही है। किसने लाइक क्यूर्स लाइक होम्योपैथिक सिद्धांत प्रस्तुत किया था? लाइक क्यूर्स लाइक, लाइक ये सही है, लाइक क्यूर्स लाइक यह प्रस्तावित किनके द्वारा किया गया था? सैमुअल हैनीमैन के द्वारा। Option number B.
जीवन की रासायनिक संश्लेषण से उत्पत्ति को प्रयोगशाला में किसके द्वारा सिद्ध किया गया था? यह सिद्ध किया गया था मिलर के द्वारा, मिलर। प्रतिरक्षक तकनीक का विकास किसने किया था? प्रतिरक्षक तकनीक का विकास किनके द्वारा किया गया था? एडवर्ड जेनर के द्वारा, Edward Jenner. Option number D. टीका का आविष्कार किसने किया था? टीका यानी वैक्सीनेशन, इसका आविष्कार किया गया था एडवर्ड जेनर के द्वारा, Edward Jenner. Option number B. Louis Pasteur ने किसका खोज किया था? लुई पास्चर ने खोज किया था रेबीज रोधी टीका का। रेबीज रोधी टीका का खोज किसने किया? लुई पास्चर ने किया। चेचक के लिए टीका किसने प्रदान किया था? चेचक के लिए टीका प्रदान किया था एडवर्ड जेनर ने, Edward Jenner. Oral polio vaccine dash के द्वारा विकसित की गई थी, ये विकसित किया गया था अल्बर्ट साविन के द्वारा, अल्बर्ट साविन। पोलियो वैक्सीन की खोज किनके द्वारा की गई थी? पोलियो वैक्सीन का खोज जॉनसन साल्क ने किया था, जॉनसन जोनास साल्क ने। रक्त समूह का खोज किनके द्वारा किया गया था? लैंडस्टीनर के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। इंसुलिन का खोज के लिए किसको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो फ्रेडरिक बेंटिंग था, फ्रेडरिक बेंटिंग। ऑप्शन नंबर यहाँ ए सही हो जाएगा, फ्रेडरिक बेंटिंग। आगे यहाँ पे सुसुप्ता, सुसुप्ता को डैश के रूप में जाना जाता है। ये होता है भारतीय शल्य चिकित्सक का जनक के रूप में जाना जाता है सुश्रुत को। सर जगदीश चंद्र बोस, जिसको जैसी बोस कहते हैं, के द्वारा पौधे में वृद्धि मापने हेतु कौन से उपकरण का प्रयोग किया गया था या खोज किया गया था? ये उपकरण था crescograph, crescograph. Option number A. निम्नलिखित में से कौन सा एक विशिष्ट प्रकार का दूध है जो दूध पिलाने वाली माता से उत्पन्न होता है और यह मानव के नवजात शिशु में प्रतिरक्षा प्रक्रिया को विकसित करने के लिए अनिवार्य होता है? तो वह दूध होता है कोलेस्ट्रॉम, कोलेस्ट्रॉम, कोलेस्ट्रॉम। निम्नलिखित में से कौन सा एक जल संक्रामक रोग है? कौन सा जल संक्रामक रोग है? तो पीलिया। इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो एस्कोफेलोग्राम यानी ईईजी निम्नलिखित में से किसकी निगरानी के लिए उपयोग किया जाता है? मस्तिष्क के लिए, मस्तिष्क के लिए होता है ईईजी। एक होता है ईसीजी, ये होता है हार्ट के लिए, कार्डियोग्राफी के लिए। मानव शरीर में होता है, मानव शरीर में सत्तर प्रतिशत से अधिक पानी ही होता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका सही है। टोटल आठ सौ सैंतीस प्रश्न मैंने कंप्लीट कर दिया, पूरा कंप्लीट है, ठीक ना। तो उसको पूरा देख लीजिएगा, एक मास्टर वीडियो आ जाएगा, जल्दी ही हम ला देंगे, फिर कंप्लीट हो जाएगा सारा। तो यहाँ वीडियो को एंड करते हैं, और सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जितना हो सके जिस ग्रुप में जुड़ो ना शेयर कर दो, फ्री है मेरे भाई, कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।